36 गड़ कॉंग्रिस की न्याय यात्रा के दौरान कॉंग्रिस समर्थक आपस में भिड़ गए बताया जा रहा है कि पूर्व विधायक शकुंतला साहु की तस्वीर जंडे से धक दी गई थी जिसे देख कर उनके समर्थक आपस में भड़क गए मंच पर लगे पोस्टर को फा रहे हैं पाचवे दिन सारा गाउ से यात्रा शुरू होगी और सड्डू में खत्म होगी कॉंग्रिस प्रदेश अध्यक्ष दीपक बैच को मोहन मरकाम अनीता योगेंद्र शर्मा छाया वर्मा चरड़दास महंत ज्योत्सना महंत सहीत कॉंग्रिस के अन्य पदाधी कारिय भी रहे दरसल न्याय आत्रा के तीसरे दिन पैदल चल रहे पदाधीकारियों और कारिकरताओं के बीच विवाद हो गया दीपक बैच की न्याय आत्रा शाम पांच बजे खर्तोरा के पास पहुचने वाली थी इससे पहले मंच पर फोटो ढखने के विवाद पर विधायक स संदीप साहु और पूर्व विधायक शकुंतला साहु के कारिकरता भी भीड़ गये संदीप साहु के समर्थकों ने स्वागत मंच पर लगे पोस्टर को जिसमें शकुंतला साहु की फोटो लगी थी उसे कॉंग्रेस ने जंडे से दबा दिया था इस बात से नराज होकर श के पहुचने से पहले इस्थानी बड़े नेताओं ने विवात कर रहे कारिकरताओं को समझाईश दी उसके बाद ही यह मामला शांत हुआ दीपक बैच के गुजरने के बाद पोस्टर फाड़ने वाले सभी कारिकरता यात्रा से वापस चले गए कॉंग्रिस नेता चरड़ दासमहंत ने कहा कि दीपक बैच के नेत्रित्व में सभी विधायक पूरो मंत्री और कॉंग्रिस के नेता अलग-अलग समय में शामिल हो रहे हैं कॉंग्रिस पदादी कारियों और कारिकरताओं के अलावा आम लोगों का साथ भी मिल रहा है हमें एकता और भाई चारा चाहिए यह सड़क हमें साय सरकार ने नहीं दी है गटकरी ने सड़क दी है हमारे कारिकार में भी सड़के मिलती थी मीडिया कर्मियों से चर्चा के दौरान कॉंग्रिस नेता महंत ने कहा कि हमारे लिए यह सोचने का विशय है हमें कम से कम एक साल तक बीजेपी को काम करने का समय देना चाहिए मगर हुआ यह कि साल भर भी काम नहीं कर पाए अधिकारियों को लेन देन की खुली छूट सरकार ने दे रखी है हम लोग दुखी है चोथे दिन की न्यायात्रा में कॉंग्रेस ने नौ नेताओं को यात्रा मार्ग की जिम्मेदारी सौपी थी यह जिम्मेदारी प्रतिमा चंद्राकर, सीमा वर्मा, दिनेश यदू, कमल कांथ शुकला, छाया वर्मा, अंबिका सिंग्देव, अनीता शर्मा, पुर्शोत्तम कवर और प्रविंड साहु को मिली थी न्याय यात्रा के चौथे दिन बड़ी संख्या में कारिकरता जूटे, पैदल यात्रा में निकले दीपक बैच का अनीता शर्मा की मौझूदगी में बच्चों ने स्वागत भी किया कॉंग्रिस की न्याय यात्रा पाचवे दिन यानी एक उक्टूबर को सारा गाउ से शुरू होगी और सड्डू में खत्म होगी पाचवे दिन कॉंग्रिस नेता 16 किलोमीटर पैदल चलेंगे इस दिन अरुन वोरा, विनै भगत, कमलेश मिश्रा, त्रिलोक सिवास, चंद्र शेखर चंद्राकर, ममता चंद्राकर, पंकज वर्मा, विनोत तिवारी, अजै साहु, स्वपनिल शुकला की जिम्मेदारी में कॉंग्रिस की न्याय आत्रा का समापन 2 अक्टूबर को होगा, कॉंग्रिस नेताओं की अनुसार इस यात्रा में सचिन पाइलट और उन केस साथी भी शामिल होंगे, आखरी के 3 किलोमीटर वो भी साथ चलेंगे, कॉंग्रिस नेताओं ने कहा कि भारती जनता पार्टी ने जो भाई चारा बिगाड़ा है, हम उसके विरोध में उत्रे हैं, न्याय आत्रा में शामिल होने पहुचे, कॉंग्रिस नेताओं ने देवेंद्र यादों को भी बेवजह केस में फसाने की बात बोली